हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको इंग्लिश पढ़ा रही हूँ। इंग्लिश में लास्ट वीडियो में मैंने आपको ए टू एम कराया था। आज मैं आपको मैचिंग करा रही हूँ। मैचिंग में मैंने एक साइड लेटर्स लिख रखे हैं और दूसरी साइड पिक्चर्स ड्रॉ कर रखी हैं। आपको लेटर्स को पिक्चर से मैच करना है। For example B for ball होता है तो आपको बी को बॉल से मैच करना है। ऐसे ही आपको ई फॉर एग होता है तो आपको ई को एग से मैच करना है। जी फॉर ग्रेप्स होता है तो आपको जी को ग्रेप्स से मैच करना है। I for ice cream होता है तो आपको आई को आइसक्रीम से मैच करना है। एल फॉर लैम्प होता है तो आपको एल को लैम्प से मैच करना है। जैसे मैंने बी को बॉल से मैच किया है, ऐसे ही आपको होमवर्क में ई फॉर एग मैच करना है, जी फॉर ग्रेप्स मैच करना है, I for ice cream match करना है, एल फॉर लैम्प मैच करना है। Thank you.